हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी? I hope कि आप सभी बहुत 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 अच्छे होंगे। मैं हूँ श्रेया झा, मैं आप सबका वेलकम करती हूँ हम सबके favourite YouTube channel JR college पे। जैसे कि आप सबको बताया होगा राहुल सर ने कि हमारा यलगार बैच ट्वेल्थ के लिए जो यलगार बैच था वो हमारा लॉन्च हो चुका है, ठीक है। उसके ही आज हम ट्वेल्थ के स्टार्टअप करें, हम लोग ट्वेल्थ का स्टार्ट करें, ठीक है। यलगार बैच आज से स्टार्ट हो चुका है फॉर एवरीवन। अपने सारे दोस्तों को बोलिए फटाफट से इस चैनल पे आए और हमको ज्वाइन करें, ठीक है। मैं आप लोगों को पढ़ाने वाली हूँ ट्वेल्थ, इलेवन ट्वेल्थ दोनों पढ़ाने वाली हूँ, ठीक है। इकोनॉमिक्स, ठीक है। माई सेल्फ श्रेया झा, ठीक है। My qualification is graduate, okay. इसी के साथ हम चैप्टर की शुरुआत करते हुए चैप्टर की ओर जाते हैं बच्चों, okay. Introduction to micro economic and macro economics. हम लोग ने इलेवेंथ के फर्स्ट चैप्टर में पढ़ा होगा बच्चों, जो आप ट्वेल्थ के बच्चे हो, ठीक है। हम लोग ने कुछ इंट्रोडक्शन, कुछ थोड़ी बहुत तो जानकारी ली होगी इलेवेंथ में चैप्टर नंबर फर्स्ट में कि micro और Macro क्या होता है। अगर आपने अगर आप साइंस अगर आपने इलेवेंथ साइंस से किया है और ट्वेल्थ कॉमर्स से कर रहे हो, फिर भी आपको एकदम टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, ठीक है। बहुत अच्छे वे में और बहुत ईजी वे में समझा के दूंगी, समझ समझ में सबको सब कुछ आने वाला है, okay. Branch of micro economics. Micro economics के दो ब्रांच है, ठीक है। फर्स्ट micro इकोनॉमिक्स और Macro इकोनॉमिक्स, ठीक है। देखो micro M I C R O, M A C R O, ठीक है। ऑलमोस्ट सब कट हो चुका है, ठीक है। यहाँ पे आई बचा है और यहाँ पे ए बचा है, ठीक है। आई मतलब इंडिविजुअल, इंडिविजुअल मतलब क्या, एक, ठीक है। एग्रीगेट मतलब छोटे छोटे पार्ट्स, उसको साथ में लेके स्टडी करना इज एग्रीगेट, ठीक है। Micro इकोनॉमिक्स, micro इकोनॉमिक्स मतलब क्या, एक छोटी सी चीज पे स्टडी करना is known as micro economics. और एक लार्ज क्वांटिटी मतलब छोटी छोटी चीजें उसको सेपरेटली ले आके उसको स्टडी करना is known as micro economics, ठीक है। I hope कि आप लोगों को ये तो समझ गया होगा, ठीक है। हम लोग नेक्स्ट पेज पे और बहुत सारे इंफॉर्मेशन और बहुत सारे इंट्रोडक्शन समझने वाले हैं, okay. Introduction of micro economics. Micro economics क्या है बच्चों? First used by Ragnar Frisch in 1933। जो micro इकोनॉमिक्स है ये वर्ड को फर्स्ट टाइम यूज किसने किया था? रेगनार फ्रेश ने। वो कौन थे बच्चों? वो एक इंस्टीट्यूट के फाउंडर थे, ठीक है। वो ओस्लो जो यूनिवर्सिटी थी उसके वो फाउंडर थे, ठीक है। इन्होंने क्या इंट्रोड्यूस करवाया कि micro और Macro के क्या डिफरेंशिएट है, okay. Micro economic derive from Greek word mikros which mean small millions of part, ठीक है। एक बात बताओ, जो ग्रीक वर्ड था, ठीक है, जो ग्रीक नेशन था वहां पे micro को मिक्रोस कहा गया, ठीक है। क्या, क्या लिखा है? मिक्रोस, ठीक है। उस आ, मतलब वहां पे एक मतलब जो माइक्रो इकोनॉमिक्स जो डेवलप किया था, पर वहां पे अल, देखो हर जगह का अपना अपना कुछ वर्ड्स रहते, कुछ अलग तो डिफरेंशिएट रहेगा, नेशन अलग है, कंट्री अलग है, तो ठीक है। वहां पे क्या बोला गया? मिक्रोस बोला गया, विच मीन मतलब छोटी छोटी चीज, एकदम स्मॉल पार्टिकल्स, ठीक है।
Is deal with individual units. वो माइक्रो इकोनॉमिक्स क्या करता है, सिर्फ एक इंडिविजुअल यूनिट पे स्टडी करता है, एक इंडिविजुअल कंज्यूमर पे स्टडी करता है, एक पर्टिकुलर फर्म पे, एक पर्टिकुलर हाउस होल्ड पे, एक पर्टिकुलर इंडस्ट्रीज पे, ठीक है। क्या करता है, माइक्रो इकोनॉमिक्स स्टडी करता है, ठीक है। Micro economic is individually, micro economic क्या है, अकेला है, उसके आगे पीछे कोई नहीं है, ठीक है, वो क्या है, अकेला है। The terms tree not a forest, ठीक है। माइक्रो इकोनॉमिक्स क्या बोलता है भाई, माइक्रो इकोनॉमिक्स बोलता है भाई मुझे आजू बाजू से लेना देना नहीं है, मुझे बस एक ही इंसान से लेना देना है। फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, अभी हमारा कॉमर्स है, ठीक है, अलग अलग सब्जेक्ट है, ठीक है, मैं सब सारे सब्जेक्ट को साथ में पढ़ा रही हूँ क्या बच्चों? नहीं पढ़ा रही हूँ ना, सबको सेपरेटली, सबका अपना अपना जो रहता है। जैसे मैं आप लोगों को इकोनॉमिक्स पढ़ाने वाली हूँ, ठीक है, तो मैं आप लोगों को क्या कर रही हूँ, आप लोगों को माइक्रो इकोनॉमिक्स, ये क्या है, एक माइक्रो इकोनॉमिक, आपको एक इंडिविजुअल यूनिट्स के बारे में बता रही हूँ। अब पूरा साथ में लेंगे तो क्या होगा, एग्रीगेट हो जाएगा, पर अगर मैं आपको एक बुक या एक सब्जेक्ट के बारे में इंफॉर्मेशन दे रही हूँ, ये क्या हो गया, micro economics. For example chalk रहता है, ठीक है, हम देखते हैं पहले, अभी तो नहीं यूज होता, पर एक टाइम था जब चौक से ब्लैक बोर्ड पे टीचर्स वगैरह लिखती थी, ठीक है। ये जो चौक है ये क्या है, माइक्रो इकोनॉमिक्स, ठीक है, बट इसके जो पार्टिकल्स होंगे, इसके जो छोटे छोटे पार्टिकल्स होते हैं वो क्या होंगे, माइक्रो इकोनॉमिक्स, ठीक है। माइक्रो इकोनॉमिक्स क्या कहता है, माइक्रो इकोनॉमिक्स कहता है भाई मैं इंडिविजुअल हूं, मुझे अकेले ही रहने दो, मुझे आजू बाजू से लेना देना नहीं है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल जंगल है, बहुत घना जंगल है, ठीक है, इसमें बहुत सारे झाड़ है, ठीक है, बहुत सारे ट्री है, बहुत सारे झाड़ है, कुछ भी बोल दो, ठीक है, बहुत सारे ट्री है, ठीक है, उसमें से एक ट्री को उठा के और उसको सेपरेटली स्टडी करना is known as micro economics, ठीक है। माइक्रो इकोनॉमिक्स कहता है भाई मुझे आजू बाजू से लेना देना नहीं है, मुझे बस खुद पे फोकस करना है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अभी हम लोग, हमारा नेशन है, ठीक है, अब बहुत सारे नेशंस है, ठीक है, अब उसमें से किसी एक नेशन को उठा के स्टडी करना is known as micro economics. Micro economics कहता है भाई मुझे इंडिविजुअल, मुझे individual units, individual firms, individual industries, मुझे इंडिविजुअल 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 चीज पे ही फोकस करना है, मुझे आजू बाजू से लेना देना नहीं है, ठीक है। Next page, scope of micro economics, ठीक है, माइक्रो इकोनॉमिक्स के कुछ स्कोप्स है, ठीक है। प्रोडक्ट प्राइसिंग, ठीक है, अब अब एक बात बताओ बच्चों, ठीक है, ये प्रोडक्ट है, एक मार्कर है, ठीक है, इसका मैं अपने मन से दो लाख रुपए डाल दूं क्या, अपने मन से कुछ भी प्राइस डाल दूं इस पे, क्या ये बिकेगी? नहीं बिकेगी, ठीक है। किसी भी प्रोडक्ट का जो प्राइस रहता है वो डिमांड और सप्लाई के बेस पे रहता है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, अभी ये ये मार्कर है, ये ठीक है, ये 25 का है, ठीक है, अभी ये 25 का तो रहेगा नहीं, ठीक है, बट अगर ये 25 का है तो कोई खरीदेगा? जब डिमांड नहीं बढ़ेगा तो सप्लाई बढ़ेगा? नहीं बढ़ेगा, ठीक है। बट अगर मैं इसका प्राइस दस रुपए कर देती हूँ तो क्या हो जाएगा, डिमांड बढ़ जाएगा और क्या हो जाएगा, सप्लाई बढ़ जाएगा। तो क्या मेरा जो आ, <clears throat> मेरा जो प्राइस डिटर्मिनेशन है वो क्या है, इक्वल्स है। इससे क्या मेरा बिजनेस एकदम दनादन चल रहा है, एकदम फटाफट से बिक्री हो रही है, ठीक है।
फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, अगर मैं इस पे, इस मार्कर की प्राइस अगर आठ रुपए, एट रुपीज डाल देती हूँ तो क्या मेरा बिजनेस चलेगा? नहीं, ये थोड़ा इफेक्टफुल हो जाएगा। फॉर कैसे बताती हूँ, तब तो डिमांड तो बढ़ेगा, बहुत बढ़ेगा, एकदम मजबूत बढ़ेगा, क्योंकि आठ रुपए में मिल रहा है ना, पच्चीस रुपए में मिल रहा था, कहाँ आठ रुपए में मिल रहा है, ठीक है। बट क्या होगा, सप्लाई क्या हो जाएगा, बहुत कम हो जाएगा, ठीक है। अगर छह रुपए में तब तो धनाधन एकदम पूरा डिमांड ही चलेगा और कुछ रहेगा ही नहीं, ठीक है। तो क्या पर क्या हो जाएगा, मार्केट में सप्लाई जो है बहुत कम हो जाएगा, इसकी वजह से क्या ये प्रोडक्ट मिलेगा ही नहीं, ठीक है। इसके वजह से जो प्राइस हमारा जो डिमांड है और जो सप्लाई है, इसके बेसिस पे हम क्या करते हैं, एक प्रोडक्ट की प्राइस फिक्स करते हैं। फॉर एग्जाम्पल मे, मेरी मेरी जो है शर्ट बनाने की कंपनी है, ठीक है। अब शर्ट बनाने की कंपनी तो है, उसमें मैं बोलूंगी कि भाई इसका मैं ना दस हजार रुपये एक शर्ट का प्राइस रख देती हूँ, ठीक है। कोई खरीदेगा? नहीं खरीदेगा। क्यों? क्योंकि लोग उसे खरीद नहीं सकते। पर अगर जितने में वो बनी है, फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, अगर मैं उस उस शर्ट की प्राइस दो सौ रुपए कर दूंगी तो क्या होगा बच्चों, मार्केट में एकदम दनादन मेरा बिजनेस बढ़ेगा, ठीक है। तब क्या होगा, डिमांड भी बढ़ेगा और सप्लाई भी बढ़ेगा, ठीक है। बट अगर मैं उस शर्ट की प्राइस वन एटी कर दूं तो क्या होगा, डिमांड तो एकदम दनादन बढ़ने ही वाला है, पर सप्लाई क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। इसकी वजह से क्या होगा, हमारा जो प्राइस, हमारा जो एक प्रोडक्ट का जो प्राइस फिक्स होता है वो किसके बेसिस पे होता है, डिमांड और सप्लाई के बेसिस पे होता है। Okay, next theory of factor pricing, ठीक है। अब एक प्रोडक्ट की प्राइस तो डिटरमाइन हो गई, ठीक है, डिमांड और सप्लाई के बेसिस पे हम लोग ने प्राइस तो डिटरमाइन कर लिया, बट <clears throat> जो फैक्ट जो फैक्टर प्राइसिंग है वो कैसे डिटरमाइन करेंगे, ठीक है। लैंड, ठीक है, अभी मेरा एक सेटअप है, ठीक है, मेरा बिजनेस है, तो मैं लैंड खरीदूंगी, ठीक है। अब देखो, अब मैं रोड पे चलते चलते तो ये मार्कर नहीं बना सकती, कोई आप लोग बना सकते हो? ऑफ कोर्स नहीं बना सकते हो, ठीक है। इसके लिए क्या चाहिए, लैंड चाहिए, ठीक है। आप खुद से तो बना नहीं सकते, लेबर चाहिए, ठीक है। अब आप क्या करोगे, कैपिटल लाओगे, क्या इंटरेस्ट पे लाओगे ना, ठीक है। और अगर आप एक एंटरप्रेन्योर को रखोगे तो उसको क्या दोगे, प्रॉफिट दोगे, तभी तो रहने वाला है। ऐसे कोई काम करने वाला है क्या बच्चों? नहीं, ठीक है। एक किसी भी फैक्टर का जो प्राइसिंग होता है वो किसके बेसिस पे होता है, लैंड, लेबर, कैपिटल और एंटरप्रेन्योर, ठीक है। मतलब क्या, अभी प्रोडक्ट, ठीक है, अब ये प्रोडक्ट है, अभी मैंने आपको यहाँ पे बताया ही कि प्रोडक्ट डिमांड और सप्लाई के बेसिस पे होता है, पर ये सबको ये सबको डिटरमाइन करते हुए जो ये फैक्टर को एनालाइज करता है उसके बेसिस पे एक प्रोडक्ट की प्राइस डिटरमाइन होती है, ठीक है। I hope कि आप लोगों को कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहा होगा एक अच्छे वे में, ठीक है। Theory of theory of economic welfare, economic welfare मतलब क्या, इकोनॉमिक वेलफेयर क्या, डेवलपमेंट, ठीक है। कम से कम चीजों में अच्छी अच्छी प्रोडक्ट को निकालना और उससे लोगों को सेटिस्फाई करना इज इकोनॉमिक वेलफेयर, ठीक है। कम चीजों में ज्यादा, मतलब इनपुट कम और आउटपुट ज्यादा, ठीक है। नेक्स्ट, इफिशियंसी ऑफ प्रोडक्शन, ठीक है। इफिशियंसी ऑफ प्रोडक्शन मतलब क्या, अगर अभी समझ लो मेरे पास वुडन है, ठीक है, अभी मेरे पास क्या है, फिफ्टी वुडन्स है, ठीक है, अब ये तो है, अब इसका मैं क्या यूटिलाइज करूंगी, इसको मैं क्या यूज करके क्या करूंगी, जो लोगों की सेटिस्फेक्शन, जो लोगों को सेटिस्फाई करे वो चीज बनाऊंगी। अब कुछ भी बना दूं क्या बच्चों, बिकेगा क्या? नहीं बिकेगा, ठीक है। उसका मैं क्या करूंगी, चेयर बनाऊंगी, ठीक है। चेयर अब मैंने बना लिया, ठीक है। अब मैंने क्या किया, वो जो मेरे पास जो पचास वुडन थे उससे मैंने क्या किया, उसको यूटिलाइज किया, उसको मतलब कम वेस्टेज में ज्यादा प्रोडक्टिविटी दिया, ठीक है, कम चीजों में ज्यादा प्रोडक्टिविटी दिया, ठीक है, इफिशियंसी ऑफ कंजम्पशन, ठीक है। अब मैंने उस वुडन से चेयर तो बना लिया, पर लोगों तक डिस्ट्रीब्यूट कैसे होगा, ठीक है, उसको अच्छे वे में डिस्ट्रीब्यूट कौन करेगा, हम करेंगे, ठीक है। डिस्ट्रीब्यूट, देखो फॉर एग्जांपल आसाम में चाय पत्ती बनती है, ठीक है, अगर आसाम में अगर इंसान चाय पत्ती खुद ही बना के और खुद ही बेचे, ठीक है, अगर वहीं पे बेचे तो क्या उसका आ, क्या उसका ज्यादा, उसको ज्यादा पैसा मिलेगा? उसका नहीं मिलेगा। पर अगर वो अलग अलग नेशंस में बेचेगा तो उसको क्या होगा, उसे लोग तो सेटिस्फाई होंगे ही, पर उसको क्या मिलेगा, उसके बदले पैसा मिलेगा। कम से कम चीजों में लोगों को सेटिस्फेक्शन मिलेगी, ठीक है। ओवरऑल इफिशियंसी मतलब क्या, लोगों के डिजायर, लोगों के डिजायर। अभी मेरी इच्छा क्या है, मस्त मस्त एक कार लेने की, ठीक है। अब मेरे को कार तो चाहिए, ठीक है, मेरी डिजायर तो है, पर क्या सामने वाला मेरे डिजायर को पूरी कर रहा है? नहीं कर रहा, तो ये ओवरऑल इकोनॉमिक एफिशिएंसी होगी नहीं। एक ऐसी चीज जो लोग डिजायर करते हैं, लोगों के डिमांड के बेसिस पे हम जो प्रोडक्टिविटी क्रिएट करते हैं उसको हम ओवरऑल इकोनॉमिक एफिशिएंसी बोलते हैं, ठीक है। I hope कि आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो रही होगी, ठीक है। फिर भी से मैं एक बार एक्सप्लेन कर देती हूँ। डिमांड और सप्लाई, एक प्रोडक्ट की प्राइसिंग किस पे डिटरमाइन डिटरमाइन होगी, किसके डिमांड और सप्लाई पे। ऐसी हो जाएगी क्या? नहीं, उसके पीछे जो उसको बनाने के पीछे जो प्रोडक्टिविटी, जो पैसा लगा होगा वो कैसे लगेगा बच्चों, लैंड, लेबर, कैपिटल और एंटरप्रेन्योर के बेस पे, ठीक है। थ्योरी ऑफ इकोनॉमिक वेलफेयर, हमारा हम कम से कम यूटी कम से कम चीजों में और कम से कम वेस्टेज में लोगों को कैसे सेटिस्फाई करें, ये हमें इकोनॉमिक वेलफेयर बोलता है, ठीक है। इफिशियंसी ऑफ प्रोडक्शन, कम से कम चीजों में हम लोगों को कितना प्रोडक्टिविटी दे, ये हमें कौन बोलता है, efficiency of production. Efficiency of consumption मतलब क्या बच्चों, इफिशियंसी ऑफ कंजम्पशन क्या, लोगों को, लोगों की जरूरत की चीजें, लोगों को सेटिस्फाई करने वाली चीजें लोगों तक पहुंचाना is known as efficiency of consumption. Overall efficiency मतलब क्या, एक ऐसी चीज जो लोगों की डिजायर हो और लोगों तक पहुंचाना, ठीक है। I hope ये आपको स्कोप बहुत अच्छे वे में क्लियर हुई होगी, ओके। इसी के साथ हम नेक्स्ट पेज की ओर जाते हैं, ठीक है। Features of micro economics.
ठीक है, Micro Economics के क्या, Micro Economics के कुछ फीचर्स, ठीक है। Study of individual unit, micro economics क्या बोलता है भाई, तू एक ही चीज पे फोकस करना, तेरे को आजू बाजू से क्या लेना देना है। <laughs> ठीक है, फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, अभी हमारा ये सेल है, ठीक है, इसमें क्या होता है, छोटे छोटे सब सेल्स होते हैं, ठीक है, सब सेल्स होते हैं, इसको स्टडी करना separately is known as micro economics. Micro economics कहता है सिर्फ और सिर्फ एक चीज पे फोकस करो, बाकी चीजों पे फोकस मत करो, सिर्फ और सिर्फ एक चीज पे स्टडी करो, बाकी चीजों पे स्टडी मत करो, <clears throat> ठीक है। फॉर एग्जाम्पल एक ट्री है, <clears throat> sorry एक जंगल है, ठीक है, उसमें ट्री है, ठीक है, उस ट्री को स्टडी करना is known as micro economic. किसी भी चीज को एक इंडिविजुअली तौर पे स्टडी करना is known as micro economic. एक पर्टिकुलर हाउस होल्ड को, एक पर्टिकुलर फर्म को, एक एक पर्टिकुलर कंज्यूमर को स्टडी करना is known as study of individual units, ठीक है। नेक्स्ट प्राइस थ्योरी, ठीक है, प्राइस थ्योरी अभी आप, आपने स्कोप में देखा ही, theory of product pricing, theory of factor pricing and overall economic efficiency, ठीक है। अब किसी भी चीज का प्राइस कैसे डिटरमाइन होगा बच्चों, ये प्रोडक्ट की प्राइस कैसे डिटरमाइन होगी, डिमांड और सप्लाई के बेस पे। अपने मन से कुछ भी डाल दूं क्या, इसका इसका रेटिंग डाल दूं क्या पचास रुपए, कोई खरीदेगा क्या? कोई खरीदेगा ही नहीं। जब कोई खरीदेगा नहीं तो बना के फायदा क्या है, ना डिमांड होगा ना सप्लाई होगा, ठीक है। बट अगर मैं इसको दस रुपए में बना के बेचती हूँ तो डिमांड भी होगा, सप्लाई भी होगा, और मेरी जो बिजनेस एकदम दनादन दनादन में चलेगा, ठीक है। इसीलिए किसी भी प्रोडक्ट का किसी भी प्रोडक्ट का प्राइस डिटरमाइन करने के लिए हमें डिमांड और सप्लाई दोनों को देखना बहुत जरूरी है, ठीक है। Next partial equilibrium. Partial equilibrium मतलब क्या? पार्शियल इक्विलिब्रियम कहता है, फॉर एग्जांपल हमारा पूरा नेशनल लेवल का इनकम है, ठीक है। पार्शियल इक्विलिब्रियम ऐसा कोई होगा क्या? नहीं। पार्शियल इक्विलिब्रियम क्या होगा? फॉर एग्जांपल एक घर है, उसमें पांच लोग हैं, ठीक है, उसमें से किसी एक को सेपरेटली, पार्शियल मतलब क्या बच्चों, एक पार्ट, ठीक है, और इक्विलिब्रियम क्या, बैलेंस, ठीक है। एक चीज को मतलब एक इंसान को वहां से हटा के उसको स्टडी करना is known as micro, ये हमें Micro Economics बोलता है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल मेरे पास पचास पेन है, ठीक है, अभी मेरे पास पेन है फिफ्टी, ठीक है। अब क्या होगा, डिमांड बढ़ेगा क्या? आप लोग को लगता है डिमांड बढ़ने वाला है? नहीं, डिमांड बढ़ेगा ही नहीं, ठीक है। जब डिमांड नहीं बढ़ेगा तो सप्लाई बढ़ेगा क्या? नहीं बढ़ेगा, बिकेगा ही नहीं, क्योंकि कॉस्ट बहुत ज्यादा है, ठीक है। पर अगर मैं इसका प्राइस दस रुपए कर दूं तो बिकेगा क्या? एकदम दनादन बिकेगा, ठीक है। वो क्या होता है, हमारा जो डिमांड और सप्लाई जो रहता है वो क्या करता है, हमारे जो प्रोडक्ट उसको क्या करता है, बैलेंस करता है, इक्वल करता है, ठीक है। Next, based on certain assumption, ठीक है, बेस्ड ऑन सर्टेन अजम्पशन, ठीक है, बेस्ड ऑन सर्टेन अजम्पशन हमें क्या बोलता है भाई, एवरीथिंग रिमेनिंग टू कांस्टेंट, सब कुछ को ऐसा मानो कि सब कुछ कांस्टेंट है, ऐसा कौन बोलता है? सेट्री पेरिबस। सेट्री पेरिबस हमें बोलते हैं everything, everything assuming to be constant, ठीक है। हर चीज, सिर्फ एक चीज पे फोकस करो और बाकी सब चीज को क्या करो, एज्यूम टू बी कांस्टेंट, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल <clears throat> मैं अभी मैं यहाँ पे हूँ, ठीक है, अभी मेरे साथ बहुत सारे लोग होंगे, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल दे रही हूँ, ऐसा कुछ है नहीं, ठीक है, ऐसे बहुत सारे लोग रहेंगे, ठीक है, उस, उसमें से, उसमें से किसी एक को, एक को उठा के स्टडी करना is known as partial equilibrium. एक डिमांड और एक सप्लाई को बैलेंस करने का काम कौन करता है? पार्शियल इक्विलिब्रियम, ठीक है। बेस्ड ऑन सर्टेन अजम्पशन हमें क्या बोलता है कि देख भाई तू ना सब कुछ को कांस्टेंट भूल जा, आजू बाजू कौन है, बस एक ही इंसान पे फोकस कर। आप लोग ज्यादा दूर तक मत जाओ, ठीक है, वहां तक नहीं गई हूँ मैं। स्लाइसिंग मेथड, स्लाइसिंग मेथड मतलब क्या, किसी चीज को स्लाइस करके उसको स्टडी करना is known as slicing method. For example अभी हमारे घर में फैमिली पैक आता है, ठीक है, हम लोग क्या करते हैं, उसके स्लाइस कट करते हैं, ठीक है, स्लाइस करते हैं, स्लाइस कट करते हैं, ठीक है, उस जो स्लाइस कट करते हैं उसको स्टडी करना is known as slicing method, ठीक है। अभी हम लोग मैंगो, अभी मैंगो का सीजन है, ठीक है, उसको स्लाइस करते थ्री फॉर्म में, ठीक है, उसको स्लाइस करते उसको स्टडी करना is known as slicing method, ठीक है। Use of marginal principle, marginal principle, ठीक है, मतलब क्या, एक एडिशनल यूनिट से मुझे क्या फर्क पड़ेगा, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल बच्चों, ठीक है, अभी मेरे पास क्लासेस है, ठीक है, मैं कॉमर्स के बच्चों को एजुकेशन प्रोवाइड करती हूँ, ट्यूशंस देती हूँ, ठीक है। अभी मेरे पास क्या चालीस बच्चों का सीट है, ठीक है, चालीस बच्चों का सीट है, थर्टी वन आया, ठीक है चल देगा, thirty two, thirty three, thirty four, thirty five, thirty six, thirty seven, thirty eight, thirty nine, forty आया तो भी चलेगा, पर फोर्टी वन आया तो क्या होगा, एक एडिशनल यूनिट से क्या फर्क पड़ता है, ठीक है। मतलब क्या, अगर फोर्टी वन आएगा तो मैं सोचूँगी कि मैं नया बैच स्टार्ट करूँ कि नहीं करूँ, ठीक है, और मेरे पास और बच्चे आएँगे कि नहीं आएँगे, ठीक है। मतलब क्या, हमारे इकोनॉमिक्स में या हमारे बिजनेस में एक एडिशनल यूनिट से क्या फर्क पड़ता है, वो हमें कौन बताता है, मार्जिनल प्रिंसिपल, ठीक है। एनालाइज अ मार्केट स्ट्रक्चर, ठीक है, क्या मार्केट स्ट्रक्चर को एनालाइज करना, क्या सारे मार्केट को साथ में लेके स्टडी करना बच्चों? नहीं, अलग अलग, मोनोपोली को अलग, मोनोपोलिस्टिक को अलग, परफेक्ट कंपटीशन को अलग, सारे मार्केट को अलग अलग करके उसको स्टडी करना is known as market, is known as micro economics, ठीक है। लिमिटेड स्कोप, ठीक है, हाँ, लिमिटेड स्कोप, लिमिटेड स्कोप क्या है, माइक्रो इकोनॉमिक का जो स्कोप है वो बहुत लिमिटेड है, ठीक है भाई, तू इस चीज के बारे में स्टडी कर सकता है, उसकी एक बाउंड्री बनाई गई है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल ये इसकी बाउंड्री है, यहाँ पे लिमिटेड स्कोप है।
ठीक है भाई, तो इससे बाहर निकल के तो दिखा, तेरे को बताते, निकल के दिखा, फिर निकल के दिखा, ठीक है। लिमिटेड, इसका जो स्कोप है वो बहुत लिमिटेड है, ये सिर्फ इंडिविजुअल चीजों पे फोकस कर सकता है, ये सिर्फ छोटी छोटी चीजों पे फोकस कर सकता है, ये सिर्फ छोटी छोटी यूनिट्स पे फोकस कर सकता है, ये बाहर जाके बड़े बड़े लेवल पे जाके स्टडी नहीं कर सकता, ठीक है। इसको स्कोप क्या है वो एकदम लिमिटेड है, इंडिविजुअल है, बहुत लिमिटेड स्कोप है, ठीक है। I hope कि आप सबको फीचर्स बहुत अच्छे तरीके से समझ आएगी। इंडिविजुअल यूनिट्स मतलब क्या बच्चों, एक चीज पे फोकस करना, ठीक है, बाकी चीजों को भूल जाओ रे, याद करके भी क्या करोगे। प्राइस थ्योरी मतलब क्या, किसी भी प्रोडक्ट का प्राइस कैसे डिटरमाइन होगा, डिमांड और सप्लाई पे, ठीक है। पार्शियल इक्विलिब्रियम, पार्शियल इक्विलिब्रियम क्या, किसी चीज को एकदम पार्ट में निकाल के उसको स्टडी करना is known as partial equilibrium. Based on certain assumption, ceteris paribus क्या बोलते हैं भाई, आजू बाजू को भूल जाओ, टू बी कांस्टेंट और सिर्फ एक चीज पे स्टडी करो, is known as assumption, ठीक है। स्लाइसिंग मेथड क्या, एक फैमिली पैक है उसको एक स्लाइस में निकाल के स्टडी करना is known as slicing method, okay. Marginal principle मतलब क्या, मार्जिनल एक एडिशनल यूनिट से मेरे बिजनेस में क्या फर्क पड़ेगा। अभी मेरा क्लासेस मैंने आपको एग्जांपल दिया है, एक क्लासेस में एक अगर एक एक्स्ट्रा बच्चा, अगर फोर्टी वन बच्चा आ गया तो उससे मेरे <clears throat> business में या मेरे इकोनॉमी में क्या इफेक्ट पड़ेगा, ठीक है, वो बताता है। एनालाइज द मार्केट, सबको साथ में लेके बिल्कुल स्टडी नहीं करने का रे, सबको अलग अलग लेके स्टडी करने का, सबको साथ में लेके करेंगे तो खिचड़ी बन जाएगा, ठीक है। लिमिटेड स्कोप, स्कोप क्या है इसका, लिमिटेड है, ये बाहर जा सकता है क्या, ये बाहर जाएगा तो इसको हम लोग पकड़ के पीटेंगे, ठीक है, ये बाहर जा नहीं सकता, हाँ एकदम स्कोप इसको क्या है, एकदम लिमिटेड है, ठीक है। इसी के साथ हम आगे बढ़ते हैं। I hope बच्चों कि आप लोगों के फीचर्स ना बहुत अच्छे वे में क्लियर हुई होगी, ठीक है। कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट्स कर सकते हो, ठीक है। Next, importance of micro economics, ठीक है। Micro Economics के क्या है, कुछ इंपॉर्टेंस है, ठीक है। फर्स्ट, प्राइस डिटर्मिनेशन। अब मैंने आपको बताया ही, हम लोग ने theory of product pricing, theory of factor pricing तो देखा ही। अब बच्चों किसी की भी प्राइस डिटरमाइन कैसे होगी, डिमांड और सप्लाई के बेस पे, ठीक है। अभी देखो, <clears throat> अभी अभी मैं क्या बनाऊँ, पेन तो बना ली, शर्ट भी बना ली, ठीक है, कोई बात नहीं, कुछ और बनाते हैं, ठीक है। अभी मेरे पास लैपटॉप बनाने की कंपनी है, ठीक है। अगर मैं उसका प्राइस टू थाउजेंड ट्वेंटी थाउजेंड रखूंगी, ठीक है, तो क्या होगा, कोई लेगा? ऐसा होता नहीं है वैसे तो, प्राइस बहुत ज्यादा, तो मैं तुम लोग को एज्यूम करने बोल रही हूँ यार, तुम लोग भी ना, ठीक है। <clears throat> अगर मैं इसका ट्वेंटी थाउजेंड प्राइस रखूंगी, ठीक है, कोई खरीदेगा नहीं खरीदेगा, डिमांड क्या होगा, कम होगा, तो क्या होगा, सप्लाई क्या होगा, कम होगा, ठीक है। पर अगर मैं इसका प्राइस दस हजार रख दूं तो क्या होगा बच्चों, डिमांड भी सही और सप्लाई भी सही, दोनों क्या रहेंगे, इक्वल रहेंगे, फॉर बैलेंस, ठीक है। तो मतलब क्या, ये दस हजार रुपए पे एकदम फिक्स है, ठीक है, ये एकदम फटाफट दनादन बिक रही है मेरा लैपटॉप, एकदम पूछो मत, मैं तो बहुत आगे चली गई।
ठीक है। वही अगर मैं इसका प्राइस एट थाउजेंड रख दूं तो क्या होगा, डिमांड तो बढ़ेगा, ठीक है, मैं मानती हूँ डिमांड बढ़ेगा, पर क्या हो जाएगा, सप्लाई कम हो जाएगा। इससे क्या होगा, क्या प्राइस हम डिटरमाइन कर सकते हैं इसके बेसिस पे? नहीं कर सकते। Okay, next free market economic, ठीक है। फ्री मार्केट इकोनॉमिक का इकोनॉमिक क्या, जहां पे गवर्नमेंट का इंटरफेरेंस नहीं होता, ठीक है, जहां पे गवर्नमेंट इंटरफेरेंस नहीं करती, जहां पे जो गवर्नमेंट की जो एजेंसी है वो इंटरफेयर नहीं करती, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अभी समझो मेरा एक सेटअप है, ठीक है, मैं एक कप, मतलब एक शॉप है, मेरा शॉप है कपड़े का, ठीक है, मेरे पास कपड़े की नॉलेज बहुत अच्छी है, ठीक है, तो ऐसा है नहीं यार, पर मान लो ना, एग्जांपल दे रही हूँ तुम लोग को, ठीक है। आ, मेरे पास कपड़े की नॉलेज बहुत अच्छी है, ठीक है, मेरे पास बहुत अच्छा शॉप है, मैं अपना शॉप चला रही हूँ, ठीक है, मेरे पास गवर्नमेंट की इंटरफेरेंस बिल्कुल भी नहीं है, ना कोई एनी अदर एजेंसी की, ठीक है। अभी मेरा क्या है, कपड़ा तो बिक नहीं रहा, तो मैं क्या करूँगी, कपड़ा वपड़ा छोड़ के सब वड़ा पाव की दुकान खोल दूँ, क्या होगा बच्चों, क्या गवर्नमेंट की इंटरफेरेंस है? बिल्कुल नहीं है, ठीक है। इसकी वजह से क्या होगा, मेरा तो डिमांड और सप्लाई दोनों ही चलेगा, क्योंकि वड़ा पाव का डिमांड तो आप लोग को पता ही होगा, ठीक है। <clears throat> तो क्या होगा, इधर पे क्या रहता है, गवर्नमेंट का इंटरफेरेंस नहीं रहता है, ठीक है। फॉरेन ट्रेड मतलब क्या, गुड्स एक्सपोर्ट और इंपोर्ट करना, ठीक है। एक्सपोर्ट और इंपोर्ट तो हम करेंगे one country to another country, but क्या एक बात बताओ, अगर हम one country to another country कोई भी प्रोडक्ट पहुंचाते तो क्या उसमें टैक्स नहीं लगता, टैरिफ नहीं लगता? लगता है ना। उसके बेसिस पे जो हमारे टैरिफ्स लगते हैं, जो टैक्सेस लगते हैं, उसके बेसिस पे किसी भी प्रोडक्ट का प्राइस डिटरमाइन होता है, ठीक है। एक तरीके से एक तरीके से फॉरेन ट्रेड जो है एक इंपॉर्टेंट पार्ट है किसका, Micro इकोनॉमिक्स का, ठीक है। Micro economics model building, model building क्या, अब बच्चों एक बात बताओ, ठीक है, अब किसी चीज को हम पहले समझेंगे, ठीक है। अभी कभी कभी क्या होता है, हमारे इकोनॉमिक्स में बहुत कॉम्प्लिकेशन हो जाती है चीजों को समझने के लिए। फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, चीजों को समझना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, पर हम क्या करते हैं, हमारा जो Micro इकोनॉमिक्स है ना, वो हमको क्या करता है, हमको चीज़ों को समझने के लिए इजी कर देता है, ठीक है। अगर हम किसी भी इंडिविजुअल यूनिट्स को लेके स्टडी करेंगे बच्चों, अलग अलग फॉर्म्स को, तो क्या होगा, हमारे पास इंफॉर्मेशन आएगा। उससे क्या होगा, उससे क्या होगा, हमारा जो इकोनॉमिक्स, अगर हमारा इकोनॉमिक्स कम रेटिंग चल रहा रहेगा या हमारे इकोनॉमिक्स बहुत लो रहेगा, तो हम क्या करेंगे, न्यू न्यू पॉलिसी लाके, न्यू न्यू चीज लाके उसको क्या करेंगे, डेवलप करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट, यूज बिजनेस डिसीजन, ठीक है, बिजनेस डिसीजन, हाँ। हाँ, अब एक बात बताओ, ठीक है, हमारा जो Micro इकोनॉमिक्स है ये एक बिजनेसमैन के तौर पे भी बहुत ज़रूरी है बच्चों, ठीक है। कैसे और क्यों ज़रूरी है, ठीक है, क्यों ज़रूरी है, एक बात बताओ, बिजनेस जो है हमारा, हम बिजनेस का डिसीजन कैसे भी ले सकते हैं क्या? नहीं ले सकते। हमें देखना पड़ेगा कि हमारे पास जो प्रोडक्ट है वो कैसा है, वो प्रोडक्ट जो है वो किस लिए है और उसकी जो प्राइस है वो कितनी है। इसके बेसिस पे हम क्या कर सकते हैं, कोई भी बिजनेस का जो डिसीजन लेते हैं उसके लिए हमें हेल्पफुल होती है, ठीक है। नेक्स्ट।
यूजफुल टू गवर्नमेंट, हमारा जो माइक्रो इकोनॉमिक है एक तरीके से गवर्नमेंट के लिए भी बहुत यूजफुल है, ठीक है। क्यों? क्योंकि गवर्नमेंट जो है वो छोटी छोटी चीज़ों को एनालाइज करती है, ठीक है। लोग जो उसको टैक्स देते हैं, हमारी जो पब्लिक उसको टैक्स देती है, उसे वो न्यू न्यू पॉलिसी लाके हमारे जो इकोनॉमिक वेलफेयर है, हमारा जो इकोनॉमिक्स है उसको क्या करती है, डेवलप करती है। इसीलिए हमारा जो माइक्रो इकोनॉमिक्स है उसमें गवर्नमेंट का जो यूजफुल है वो भी बहुत ज़्यादा है, ठीक है। Next, basic of economic welfare, ठीक है, हमारा इकोनॉमिक वेलफेयर, ठीक है। अभी हम गवर्नमेंट को टैक्स देंगे, ठीक है, उससे क्या होगा, हमारा इकोनॉमिक क्या होगा, हमारा इकोनॉमिक डेवलप होगा, हमारा इकोनॉमिक वेलफेयर क्या होगा, डेवलप होगा, ठीक है। अच्छे अच्छे रोड्स बनेंगे, अच्छे अच्छे स्कूल्स बनेंगे, अच्छे अच्छे हॉस्पिटल्स बनेंगे, इससे क्या होगा, हमारा जो इकोनॉमिक्स है वो और भी अच्छे वे में डेवलप हो पाएगा, ठीक है। इसी के साथ हमारा आज का वीडियो खत्म होता है, ठीक है। और जैसा कि आप सबको पता ही होगा कि एल्गार बैच सर ने लॉन्च किया है, इसमें हमारा इलेवेंथ का इलेवेंथ और ट्वेल्थ दोनों की स्टार्टअप हो चुकी है, ठीक है। आप <clears throat> अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लग रही है तो आप लाइक करिए, और अगर आप चाहते हैं कि आप तक मेरी लेटेस्ट वीडियो या मेरे यूट्यूब चैनल से रिलेटेड जो भी लेटेस्ट वीडियो है आप तक जल्द से जल्द पहुंचे तो प्लीज़ उसको सब्सक्राइब करिए, ठीक है। और अपने अच्छे अच्छे फ्रेंड्सों के साथ शेयर करिए ताकि वो भी इस नॉलेज का बेनिफिट ले सके, ठीक है। और अगर आपको इस टॉपिक से रिलेटेड या इस सब्जेक्ट से रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट्स कर कमेंट कर सकते हो, ठीक है। Thank you so much, thank you.